Hello friends, welcome to Poorwaanil Education friends. Today we are going to learn Read 2 from Unit 6 Standard 11 English 2nd Language and the name of the chapter is Suspect Identification. इटले के शंका शिलोनी ओडख. Suspect Identification अटले के जे गुनेगार होई छे. अथवा तो जे ने कोई वेक्तिय गुनो करयो होई अने एक गुनेगार ने शोधी काडवानी पद्दती अथवा तो व्यवस्था. अत्यार सुधी आपने कालपनिक गुना शोधग पात्रो जेवा के फादर ब्राउन, शेलोक होम्स अने व्योमकेश बक्षी कोई पने टेक्नोलोजी ना उप्योगसिवाई गुनेगारोनी ओडखी काड़ता हाता. अत्यारे CID के Criminal Minds अथो क्राइम पेट्रोल सावधान इडिया जेवी टीवी सिरिलो माँ डिएने मेडवीने गुनेगारोनी ओडख थती दर्शावामा आवे छे. दरेक मानस माँ डियेने एस सोथी पायानी अतोदो पायानू जेविक द्रवी होई छे. अने ते आदवितिय लेके मात्र एकज होई छे. अने आंगलियोनी चाप पन जोड होई छे. आ ओडख लोही लाड केपची मात्र एक वार्ती थाई शके छे. आदूनिक तेकनोलोजी माँ डियेने फिंगरप्रिंट ने बारकोड भात मा तबदिल करवामा आवे छे. पोलिस शंका शिलोनी ओलख माटे तेमने मेल वे छे. डियेने कदाबी खोटू न होई शके. ते सोथी वदारे वैग्णानीक अने असरकारक साधन छे. आसी वाई पन शंका शिलोनी ओलख माटे अन्य असरकारक पद्धतियो उप्योग मा लेवाई छे. जो साक्षी होई तो खास सौफ्टर नो उप्योग करी ने फोटो कंपोजिट्स पन उभा करी शकाई छे. शारिरिक पुरावा पन शंका शिलोनी ओलख मा काम लागे छे. दातनी नोंद पर थी बटकू भर्याना चिनोंती पन उडख स्थापित करी शकाई छे. दोस्तो आ अलग-अलग पद्धति छे. एमा तमने जे डी अने नी वाद करी छे. दाट इस डियोक्सिर्बो न्यूक्लिक आसिड. अ न्यूक्लिक आसिड देट क्यारीज देट जैने ए पर्थी आपणे जे सस्पेक्ट छे एनी ओडख करी शक्ये छे. त्यार बाद फोटो कंपोजेट्स एक शब्द दमने यां बोलोतों हुआ च्छे. एनों मतलब थाय चे के साक्षियों ना वर्णन मुझब जे गुनेगारों छे तेना रेखा चित्रों बनावाते. तो आ आवीज पद्दतियों ने ध्यानमालाई ने एक खुब नानो वो पाठ यां आपनी समक्ष रजु करवा जही रहा चे. पाठ खुब नानो चे परंदु खुब अज इंट्रेस्टिंग छे. आजनी आधुनिक युग मा जे टेक्नोलोजी वो वपराई छे एना विशे समजानो पाठ शस्पेक्ट अदेफिकेशन अलेके शंका शिलोनी ओलक. वेदर यू वच डिटेक्टिव सीरियल इन टीवी, यू मस्ट हैव सीन डी एना सेंपल्स बेंग मैच्ट. तमें चाहे CID जोता हो या क्रिमिनल माइंड्स, तमें डी एना नमुना मिलावता जोया हा अने आ डी एने प्रुथक्करण जे छे ए शा माटे टीवी शो मापन तेने दर्शावता वदू असरकारक तेमज रस्प्रद मानता हाशे. तो चालो आपडे जोये, कोई पन टेकनोलोजी ना उप्योग सिवाई, गुनेगारो ने शोधी काडवाना तेमना कोशल्य माटे फादर ब्राउन, शेलोक होम्स अने व्योमकेश बक्षी जवा काल्पनिक पात्रो सुवख्याद बनी चुक्या छे. But today, investigators rather use lots of new technologies to identify culprits. परन्तु अत्यारे गुनेगारो ने अत्वा गुना शोधो को गुनेगारो ने शोधी काडवा माटे घनी बदी नवी टेकनोलोजी नो उप्योग करे छे. And the most popular and accurate of them is them all is DNA analysis. सोथी वदारे जानिती ने भूल वगर नी टेकनोलोजी कोई होई तो ते छे DNA प्रुथकरण नी रीत जे आपड़े अगर चर्चा करीगा छे. DNA is the most basic biological material that every human being has. DNA ए मानव शरी नू एकदम पाया नू जेविक द्रविय छे. Every cell in a human being has thousands of DNA strands. जे दरेक मानव होई छे. मानव शरी ना दरेक कोश मा हजारो DNA ना तंतु कणो जे कईश का एकदम सुक्ष्म प्रकार ना ए होई छे. This DNA is unique. आने आ DNA केवा होई छे? Unique एलेके अजोड होई छे. Every person has a unique DNA fingerprints. दरेक वक्ती नी DNA fingerprints अद भी तिया होई छे. एलेके एक बीजा साथे क्यारे मेच थाये भी होती नथी. दरेक नी पोतानी personal DNA fingerprints होई छे हुखई शकाई? Yes, very own personal. Yes, friends, these fingerprints can be identified using any available evidence like blood, saliva, etc. आ fingerprint ने लोही लाड वगेरे प्राप्य पूरावोनों उप्योग करिने ओडखी शकाये छे. Even a single hand is enough to identify it. अरे मात्र एक वाल पन आ fingerprint ओडखी काडवा माटे पूर्तो छे. Advanced technology helps us to find this DNA fingerprint. अध्यतन technology आपणने आ DNA fingerprints ओडखी काडवा माँ मदद रूप थाये छे. It is transferred on sheets in form of barcode patterns. ते barcode pattern माँ कागड़ पर तबदिल करवा माँ आवे छे. Police use these to match them to the suspects. पॉलिस चे आ बार कोड़ पेटन नो प्यो करी शंका शिलोने साथे मेडवण करे छे. मतलब के जना उपर गुनों होई छे, जना पर शंका होई छे, एना DNA साथे ने मेच करवा माँ आवे छे. DNA cannot be faked. DNA कदा पी बुल भलेरो होई शके नही. Hence, it is the most scientific and effective instrument to use in identifying suspects. तेथी, ते गुनेगारोने ओलखी काडवामा सोती बदु वेग्णानिक तेमज असरकारेक्ट टेक्नोलोजी छे. That's why investigators prefer using these techniques. तेथीच तो गुना श्रदोकोने आट टेक्निक नो उप्योग करवो खुबज वदारे पसंद छे. Other effective methods are also used in suspect identification. श्रंका श्रदी ओलख माटे बीजी पन असरकारक पद्दतियों उप्योग करवामा आवे छे. और DNA cannot be faked अपने वाद करिये प्रमाने सबती वदारे आनो उप्योग वदारे करवामाच करवामाच करगे फेक होतू नथी. ट्यार बाद छे के photo composites are created using special software if there is a witness. जो साक्षी प्राप्य होई, आई विटनेस खास करीने, तो खास software नो उप्योग करीने गुनेगारों ना रेखा चित्रपन तैयार करवामाँ आवे छे. दोस्तों तम्हें घणिवार जोई होशे के खड़ा बदा आवा प्रकारना जे सिरियल्स छे, एनी अंदर एक sketch artist ने बोलावामाँ आवे छे, अथवादो कोई technology नो उप्योग करवामाँ आवे छे, बनने नी अंदर जे witness होई छे, एमने अलग-अलग सवालों पुछवामा मा आवे छे, विटनेस जे ए ए जे व्यक्ति जेने एने जोयो होई छे, एनी थोड़ी गणी जे चाप एना मगज मा छपाई छे, एने वर्णन करे छे, के एनी आखो केवी नानी हती, आखो मोटी हती, एना वाल लांबा हता के टूका हता, एना एना फेस पर डाढ़ी हती के नहीं, वगेरे वगेरे वाबुतों ए वर्णन करे, एडले जे पेलू कॉंपीटर छे, एना माध्यम थी, एवो सेम चेहरो बनावनी कोशिश करवा मा आवे छे, आदरवाइस, दे पेलो स्केच आर्टिस्ट होई छे, एनी पोतानी स्किल थी, आप्रकार ना स्केचिस बना पाई सस्पेक्ट्स, शारीरिक एनी जे कोई पन ओलक होई, एविडेंस होई, कोई पूरावा होई, ए पन घणिवार ओलक माटे वपराता होई छे, या तमने वाद करी छे के दंत चिकित्सानी, नोंदनों उप्योक करीने, जे कोई पन वक्ती, जे एनू डेंचर अलेके ज जडबू होई छे, बाईट मांक्स आर ओलसो यूज इन, यूसफूल इन अडिटिफाइंग, दे कल्पिट्स, उजिंग देर डेंटल रेकोर्ड्स, मतलब के आज फिजिकल एविडेंस छे, फर एक्जामपल, कोई ना शरीरिन नों कोई भाग, अतमादों कोई एवी निश निशानी होई छे, ए यूस करी शकाई छे, तदू प्रांत, कोई व्यक्ति ने, कोई बाईट करियू होई, बटकू भरियू होई, आने एनू जे डेंचर लगे जेनू जडबू छे, इननी छाप तियां पड़ी गई होई, तो एवा परिसिती माँ पन जे गुनेकार छे, एनना बच्का भरियाना निशान नो उप्योग करी ने, एनी ओडख करी शकाई छे, because it is also unique, friends, तो अबाग घणा बदा पद्धती मेथर्ट्स छे, जेना माध्यम थी आपडे जे सस्पेक्ट छे राइनिटिफाई करी शके छे, friends, very short but very interesting chapter, very knowledgeable chapter अधराई से, so I am sure कि तम नें सम्झाई चुक्योशे, if you still have any query or doubt for this particular chapter, you can take the help of comment box, I will try my best to answer your time, thank you so much, bye-bye, have a great day ahead.